हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू माइ यूटूब चैनल बूल मारकेट्स आज हम HCL टेकनोलोजिस के थर्ड क्वाटर के रिजल्ट का एनलिसिस करेंगे थर्ड क्वाटर के रिजल्ट काफी अच्छे आए हैं कम्पनी ने 4 उपीस का क्वाटर लिए डिविडेंट भी डिक्लेर कि HCL टेक का रिजल्ट देखने के पहले हम HCL टेक का एक बैग्राउंड चेक कर लेते हैं HCL टेक याने की हिंदूस्तान कम्प्यूटर्स लिमिटेड ये एक ग्लोबल आईटी सलूशन्स कम्पनी है जिसका फॉर्मेशन 1976 में हुआ था ये कम्पनी Software Development Services, BPO Services और IT Infrastructure Services सबसे पहले हम revenue देखेंगे, कम्पनी का 3rd quarter का revenue था 19,302 crores, year on year 6.4% की ग्रोथ है, वही quarter on quarter 3.8% की ग्रोथ है, जो कि ये काफी अच्छा नंबर है अब हम HCL Tech के net profits देखेंगे, कम्पनी ने 3rd quarter में 3,982 crores का profit कमाया है, year on year 31% का ग्रोथ है, वही quarter on quarter 27% का ग्रोथ है ये growth figure देखेंगे ये पता चलता है कि कम्पनी के profits काफी अच्छे से grow कर रहे है HCL Tech ने इस quarter में 4 रुपीस का dividend declare किया है, ये dividend last year 2 रुपीस था, company ने last 72 quarters में consecutive dividend declare किया है, जो कि एक अपने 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 record है इस quarter का company का profit margin था 20.60%, वही last year 15.71% था Company का cash EPS इस quarter का 62 रुपीस पर share था, HCL Tech ने 13 transformation deals पाई है और इस quarter में company में 6,597 employees ने join किया है HCL Tech का revenue 10% से grow करा है last 4 years में और EPS last 4 years में 19% से grow करा है, जो कि एक काफी अच्छा number माना जाता है अगर 10 साल पले अपने HCL Tech में 10,000 रुपे निवेश की होते, तो आज आपके लगबग 83,000 रुपीस बन गए होते at the rate of 23%, वही अगर आपने 5 साल पले 10,000 रुपे निवेश की होते, तो आज आपके लगबग 22,500 रुपीस बन गए होते at the rate of 18%, जो कि ये काफी अच्छा rate of return है HCL Tech का करन्ट मार्केट प्राइज है 990 रुपीस, इसमें आप बायों डिप्स की स्ट्रेजी यूज कर सकते हो और long term के लिए invest कर सकते हो dividend yield 1% है, return on equity 24% है, जो कि ये काफी अच्छा number है last 10 years का sales growth 21% है, वही last 10 years का profit growth है 25% जो कि ये काफी अच्छा growth माना जाता है आपको HCL Technologies में long term के लिए इसलिए निवेश करना चाहिए क्योंकि ये company regular dividend paying company है, compounded sales और profit growth last 10 years का 10% से ज्यादा का है, promoter shareholding 60% है जो कि ये काफी अच्छा number है company ने consistently अपने share rollers के लिए wealth create करके दिया है ये company एक debt free company है और company की balance rate काफी clean है अगर आप long term के नजरे से देखें तो company में invest कर सकते हैं और अच्छा खासा return कमा सकते हैं अगर आप किस यह और IT stock में invest करना चाहते हो तो आप TCS, Infosys या Vipro के सज़ जा सकते हो तीनों ही company large cap को belong करती है और fundamentally काफी strong companies है आने वाले समय में अच्छा खासा wealth create कर सकती है और regularly companies dividend भी pay करती है Thank you for watching guys अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like कीजिए और ऐसे ही stock ideas के लिए channel को subscribe कीजिए